Audio Jungle.
भगवान श्री राम के परम भक्त, सबसे लोकप्रिय अवधारणाओं और भारतीय महाकाव्य रामायण में सबसे महत्वपूर्ण पात्रों में एक, भगवान शिव जी के सभी अवतारों में सबसे बलवान और बुद्धिमान श्री राम के अत्यधिक प्रेमी श्री हनुमान जी। नमस्कार, मैं अक्सा अंसारी और आप देख रहे हैं BCN NEWS की खास पेशकश, जहां हम आपसे मुलाकात करवाते हैं कुछ खास व्यक्तियों से। जी हाँ, स्वागत है आप सभी का फिर एक बार खास मुलाकात इस कार्यक्रम में। श्री हनुमान जी का जन्मोत्सव जो बड़े ही धूमधाम से मनाया जा रहा है, इसी उपलक्ष्य में श्री हनुमान जी के अनेक रूपों, उनके जीवन के हमें आज जो प्रेरणा उनसे लेनी चाहिए, इस सबसे हमें परिचित करने के लिए हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में उपस्थित है श्री महंत डॉक्टर प्रज्ञा भारती जी, जिन्होंने हाल ही में शहर में आयोजित हनुमान कथा का कथन कर भक्तों को प्रभु श्री हनुमान जी का जीवन परिचय देकर लोगों के समक्ष कथन कर सभी को प्रेरित किया था। प्रज्ञा जी, आपका हमारे स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
तो आइए प्रभु श्री हनुमान जी के जन्म के उपलक्ष्य पर श्री महंत डॉक्टर प्रज्ञा भारती जी से और जानते हैं आज श्री हनुमान जी के एक खास परिचय को। प्रज्ञा जी, सबसे पहले मैं यही आपसे जानना चाहूंगी कि आज प्रभु श्री हनुमान जी के जन्मोत्सव पर हनुमान जी का एक जीवन परिचय और आज हमें उनसे क्या प्रेरणा लेना चाहिए हमारी युवा पीढ़ी को, इस बारे में आप थोड़ा जानकारी दें।
बहुत सुंदर प्रश्न किया आपने। आज सभी श्री राम भक्तों को हनुमत जयंती की अनंत शुभकामनाएं, ढेर सारी बधाई। भगवान श्री राम के अनन्य भक्त अनंत बलवंत संत श्री हनुमंत लाल जी महाराज का आज प्राकट्य महोत्सव है। आज ही के दिन इस धरा पर परम राम भक्त हनुमान जी ने अवतार लिया था। आज ही के दिन इस भूमि पर भगवान शिव के अवतार, जिन्हें ग्यारहवां रुद्रा अवतार कहा जाता है, मंगल मूर्ति मारुति नंदन जी का जन्म इस धरा पर हुआ था। श्री हनुमान जी महाराज ने बालकाल से ही प्रभु श्री राम की सेवा के प्रति अपनी अगाध आस्था का अनुभव समाज को कराया। भगवान श्री राम के अनन्य भक्त बनकर के अपने माता पिता और गुरु की आज्ञा का पालन करके श्री राम के प्रिय सखा सुग्रीव की सुरक्षा में हनुमान जी बचपन से रहे। हनुमान जी के जीवन से बहुत सारी प्रेरणा मिलती है और श्री हनुमान जी ने गुरु दक्षिणा दे करके आज के युवाओं को इस बात का विशेष ध्यान और हनुमान जी के जीवन से ये बहुत बड़ी शिक्षा लेनी चाहिए। श्री हनुमान जी महाराज ने सबसे पहले अपने गुरु के ऋण से उऋण होने के लिए उनके प्रिय पुत्र जिनके गुरु थे सूर्य भगवान, सूर्य भगवान की शरण में जाकर साढ़े तेरह वर्ष तक उल्टे चल करके समस्त ज्ञान प्राप्त किया, समस्त वेदाध्ययन किया, समस्त विद्याओं में प्रवीण हुए और श्री हनुमान जी महाराज ने गुरुदेव दक्षिणा के रूप में सूर्य पुत्र सुग्रीव की सुरक्षा के लिए ऋष्यमूक पर्वत पर जाकर उनकी रक्षा की और वहीं से उन्हें प्रभु श्री राम का मिलना हुआ और उन्होंने सारा जीवन प्रभु श्री राम की सेवा में समर्पित किया। आज के युवाओं में सेवा का अभाव होता जा रहा है। माता पितृ आज्ञा का पालन करना, माता पिता की सेवा करना मानो एक तरह से बोझ लगता है, पर हनुमान जी ने कहा नहीं, सबसे बड़ा युवाओं के लिए सेवक धर्म ही सबसे श्रेष्ठ धर्म है। आज हमारे लिए बड़ा दुख का कारण है कि हमारे भारतवर्ष में ओल्ड हाउस खुल रहे हैं, वृद्ध आश्रम खुल रहे हैं। ये कारण क्या है? आज के युवा अपने माता-पिता की सेवा नहीं करना चाहते हैं, इसलिए उन्हें ले जाकर ओल्ड हाउस में पहुंचा देते हैं। ये भारत का बहुत बड़ा दुर्भाग्य है। जिस देश में श्रवण कुमार जैसे मातृ-पितृ भक्त पुत्र हुए हों, जिस देश में श्री राम जैसे आज्ञाकारी पुत्र हुए हों, उन उस देश में ओल्ड हाउस खुले या वृद्धाश्रम खुले, ये दुर्भाग्य की बात है। आज हनुमत जयंती पर सभी युवाओं को हनुमान जी के प्रति सच्ची सच्ची श्रद्धा अगर समर्पित करना है तो ये संकल्प लेना होगा कि हम अपने से बड़ों का सम्मान करेंगे, अपने माता-पिता गुरुजनों का सम्मान करेंगे, तभी हमारा उनकी सेवा करेंगे, तभी हमारा हनुमत जयंती मनाना सार्थक होगा।
आपने बहुत अच्छी बात कही। आज की युवा पीढ़ी को कई ऐसी चीजें हैं जो हनुमान जी से सीखने को मिलती है, वो चाहे, अ, उस्ताद का एक अपने, अ, गुरु का पालन करना हो, अपने माता-पिता का पालन करना हो, समाज के लिए कार्य करना हो, ये हमें सीखने को मिलते हैं। प्रज्ञा जी, मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी कि जिस तरह आज हनुमान जी का जन्मोत्सव लोग बड़े ही उत्साह के साथ मना रहे हैं, पर ऐसे कौन से कार्य लोगों ने करना चाहिए जिसकी वजह से हनुमान जी उनसे प्रसन्न हो?
बहुत अच्छी बात आपने पूछी। हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए सबसे बड़ा कार्य है श्री राम की भक्ति। हनुमान जी तभी प्रसन्न होते हैं जब कोई भगवान श्री राम की भक्ति करता है, भगवान श्री राम का गुणगान करता है, भगवान श्री राम की कथा को अपने कानों से श्रवण करता है, और हनुमान जी उसी भक्ति से बहुत प्रसन्न होते हैं। हनुमान जी को वो अच्छा लगता है जो हनुमान जी ने मानो ये सेवा के माध्यम से ये बताया, दासत्व भक्ति करके ये समाज को सिखाया, चाहे वो किसी जाति का हो, किसी धर्म का हो, किसी वर्ण का हो, सेवा सबके जीवन में होना चाहिए। सेवा करना सरल बात नहीं है, चाहे वो स्वामी की सेवा हो, चाहे वो माता पिता की सेवा हो, चाहे वो गुरु की सेवा हो, चाहे वो समाज की सेवा हो, चाहे वो धर्म की सेवा हो। सेवा करना बहुत कठिन कार्य है और उन कठिन परिस्थितियों में गुजरते हुए भी हनुमान जी अपनी सेवा पर अडिग रहे। उन्होंने संपूर्ण जीवन केवल सेवा ही की और भगवान श्री राम के अनन्य भक्त बनकर के और भगवत कथा को श्रवण करते हुए श्री राम की सेवा में समर्पित हुए। तो हनुमान जी उसी भक्त से प्रसन्न होते हैं जो भगवान श्री राम की शरण ग्रहण करके और उनकी शरण में आकर के उनकी भक्ति करता
प्रज्ञा जी, मैं आ, जैसे कि हमें पता चला है आप अभी एक कथन समाप्ति हुई है आज ही के दिन, आप लोगों के समक्ष भगवान हनुमान जी के कथन करती है, तो एक कोई ऐसा भगवान हनुमान जी के जिंदगी का कोई एक ऐसा किस्सा जो आपको बहुत पसंद हो या फिर जो आप लोगों को बताना बहुत पसंद करती हो, वो क्या आप हमारे दर्शकों को बताएंगी?
है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि हनुमान जी कलयुग के प्रत्यक्ष देवता है। एक युग नहीं बल्कि चारों युग प्रताप तुम्हारा है प्रसिद्ध जगत उजियारा। एक युग में नहीं बल्कि चारों युगों में हनुमान जी किसी ना किसी रूप में आकर के और इस धरती पर रहे। श्री राम तो धरती से गए, पर हनुमान जी आज तक अपनी इस धरा को छोड़कर, इस पृथ्वी को छोड़कर आज तक इस भूमि से नहीं गए हैं। हनुमान जी महाराज के जीवन की एक घटना मुझे बहुत प्रिय लगती है। हनुमान जी के जीवन में ना तो कभी अहंकार था ना अभिमान था, और आज व्यक्ति विशेष में ये अधिक बढ़ता जा रहा है। हनुमान जी के जीवन का एक सबसे बड़ा गुण है, हनुमान जी को जीवन में कभी अहंकार नहीं आया। कितने बड़े-बड़े कार्य प्रभु ने किए, हनुमान जी ने किए, लंका को जलाया, राक्षसों को मारा, कितने बड़े-बड़े कार्य किए, परंतु कभी उन्होंने इस बात पर अभिमान नहीं किया। हम लोग छोटा सा भी कार्य करते हैं तो हमारे अंदर उस कार्य का अभिमान आ जाता है। हनुमान जी ने माने एक तरह से समाज को प्रेरणा दी कि कार्य करने के बाद व्यक्ति के जीवन में कभी अभिमान नहीं आना चाहिए। हनुमान जी लंका से लौट कर आए, प्रभु श्री राम को सारा समाचार सुनाया, मैंने ये ये किया, मैंने वो वो किया। भगवान को लगा कि शायद हनुमान को अभिमान आ गया, पर हनुमान जी चरणों में हाथ जोड़ करके बैठ गए, माथा झुकाकर कहा, प्रभु आप ये मत सोचिएगा कि ये कार्य हनुमान ने किया, ना प्रभु, ये कार्य सो सब तव प्रताप रघुराई, नाथ न कछु मोरी प्रभुताई। ये जो किया है ना, ये आपने किया है और आपके प्रताप से हुआ है। आज के समय में ये बहुत बड़ा महामंत्र हनुमान जी से हमें लेना चाहिए। जो भी हम कार्य करते हैं, चाहे वो किसी धर्म का हो, चाहे किसी भी वर्ण का हो, उस व्यक्ति को अपने इष्ट पर, अपने देवता पर, अपने भगवान पर विश्वास होना चाहिए और ये सोचना चाहिए कि ये कार्य मेरे प्रभु कर रहे हैं, चाहे वो अल्लाह हो, चाहे वो ईश्वर हो, चाहे वो राम हो, चाहे वो कृष्ण हो, चाहे वाहिगुरु हो, कोई भी हो, अपने इष्ट की ही कृपा का उसे प्रत्यक्ष प्रमाण मानना चाहिए। ये कार्य सब मैं नहीं कर रहा हूं, बल्कि ये परमात्मा करा रहे हैं। जो कार्य श्री राम नहीं कर पाए वो कार्य हनुमान जी ने करके दिखाए। जब हनुमान जी को, मुझे ये दृश्य बहुत अच्छा लगता है और ये बात भी बहुत अच्छी लगती है, जब सेतु बन रहा था लंका को जाने के लिए, समुद्र पार करने के लिए, तो सारे बंदर पत्थर पर रकार, अकार, मकार ये तीन अक्षर लिख करके पानी में बहा रहे थे और तीनों पत्थर जुड़ जाते थे और वो पुल तैयार हो रहा था। देखते देखते प्रभु श्री राम के मन में एक विचार आया, ये छोटे छोटे बानर भी कितना श्रम कर रहे हैं, एक छोटी सी गिलहरी भी मेरे सेतु बनाने में सहयोग कर रही है, क्यों ना मैं खड़ा हूं, क्यों ना मैं भी कुछ सहयोग कर दूं। श्री राम ने एक पत्थर उठाया और उस पत्थर को उठाकर समुद्र में छोड़ा और जैसे ही समुद्र में पत्थर छोड़ा तो पत्थर डूब गया। भगवान श्री राम ने देखा, अरे मेरे इस किए कार्य को किसी ने देखा तो नहीं। लोग कहेंगे देखो भक्त पत्थर डालते हैं तो पानी में तैरता है और भगवान ने डाला तो डूब गया। भगवान ने यहाँ वहां देखा, किसी की दृष्टि नहीं पड़ी, पर हनुमान की दृष्टि तो हमेशा प्रभु श्री राम के ही ऊपर रहती है। हनुमान जी को देखा, श्री राम जी मुस्कुराए और राम जी को देखकर हनुमान मुस्कुराए। श्री राम जी ने संकेत करके बुलाया, इधर आओ। हनुमान आए, कहा प्रभु क्या हुआ? श्री राम ने कहा, हनुमान देखो भैया, तुम पत्थर को पानी में डालते हो तो पत्थर तैर जाता है और मैंने पत्थर को पानी में डाला तो डूब गया। श्री राम की तरफ देखकर हनुमान ने मुस्कुरा कर कहा, प्रभु ये जितने पत्थर पानी में तैर रहे हैं ना, जानते हो कैसे तैर रहे हैं? ये पत्थरों पर आपका नाम अंकित किया गया है। तो क्या अर्थ क्या है? बोले जिसे आपका नाम का सहारा मिल जाता है वो इंसान की बात तो छोड़ो, पाषाण भी पानी में तैर जाता है प्रभु, और जिसे आप ही छोड़ देंगे तो वो तो बेचारा डूबेगा ही। जिस पत्थर को आपने छोड़ दिया उसके पास क्या है? डूबना ही, चाहे वो मनुष्य हो, चाहे वो इंसान हो, चाहे पाषाण हो, जिसे आप छोड़ देंगे उसका डूबना निश्चित है।
आपका काम डुबाना नहीं है, आपका काम तो पार लगाना है। भगवान श्री राम ने हनुमान को हृदय से लगा लिया, कहा हनुमान तुमने बहुत अच्छा कहा। मेरे कहने का आश्चर्य इस दृष्टांत के माध्यम से यही आश्रय है कि भगवान की जो शरण ग्रहण कर लेता है, इंसान की बात छोड़ो, पत्थर भी पानी में तैर जाता है। तो हम तो इंसान हैं, हमें भगवान का नाम और उनका सहारा और उनका आश्रय ही भव सागर से पार कर सकता है, हमारा उद्धार कर सकता है। इसके अतिरिक्त हमारे पास कोई साधन नहीं
राम सेतु वाला जो किस्सा आपने बताया, यकीनन ये सुनकर जो दर्शक देख रहे हैं वो भी काफी भक्तिमय हो चुके होंगे और प्रभु के प्यार में यकीनन उनकी आँखों में भी आँसू आ चुके होंगे। प्रज्ञा जी, अ, मैं ये कहना चाहूँगी आपसे कि आप जो भी कथा करती है उसमें कई आप कथाएँ करती है तो ज्यादा से ज्यादा प्रतिसाद क्या युवाओं का मिल पाता है आज की पीढ़ी में? क्या युवा उसमें शामिल होते हैं? क्या इतना धैर्य होता है कि वो सुनते हैं और सुनने का उत्साह उनमें होता है, या इस कथा में किन लोगों का, अ, कौन से यु, अ, कौन सी उम्र के सीमा के लोग इस तरह की कथा में ज्यादा अपना सहयोग देते हैं?
है। युवाओं की अधिकता का सबसे बड़ा एग्जाम्पल तो आपके nagpur का ही है। अभी श्री आयुर्वेद महाविद्यालय के दिव्य प्रांगण में हनुमान जी के जन्म के उत्सव में जो पंचदिवसीय कथा हुई, इस कथा में सबसे ज्यादा उपस्थिति युवाओं की रही और वो भी विद्यार्थी छात्रों की रही। और मैंने बहुत सारे उदाहरण हनुमान जी के चरित्र के माध्यम से उन छात्रों को दिए, ताकि जो भविष्य में उनके बहुत काम आने वाले हैं, जो उनके भविष्य को बहुत उज्जवल बनाने वाले हैं। तो ऐसा कोई निश्चित नहीं है कि हमारी कथा में केवल वृद्ध ही आए या पुरुष ही आए या महिलाएँ आए या युवा ही आए या बच्चे ही आए, चारों अवस्था के लोग हमारी कथा में आते हैं। और इस कथा का विशेष रूप से प्रभाव युवाओं पर और बच्चों पर अधिक पड़ता है। वो यहाँ से सुनकर जाते हैं और फिर जाकर के उस बात को प्रैक्टिकल, उनको मातृ पितृ भक्ति, गुरु भक्ति और जो भी हम बात बताते हैं, दैनिक दिनचर्या हमारा डेली रूटीन कैसा हो, हम किस तरह से कार्य करें, कैसे सोएँ, जागें, उठे, बैठें, सारी बातें हमारे प्रवचन में ज़्यादातर सामाजिक बातों का समन्वय मैं करती हूँ, उनमें सम्मिलित करती हूँ, ताकि लोगों को इस कथा के माध्यम से, दृष्टांत के माध्यम से सिद्धांत की बात समझाने का प्रयास करती हूँ और युवाओं पर इस कथा का विशेष असर होता है।
प्रज्ञा जी, क्या आपके अनुभव से ऐसा कहा जा सकता है कि युवा पीढ़ी आज कहाँ है? क्या आज वो धर्म के, अ, उसमें भी उतने ही उत्साह के साथ आगे बढ़ रही है या पीछे है? कहाँ है आज की युवा पीढ़ी धर्म के मामले में?
नहीं, ऐसी ऐसी बात नहीं है। धर्म के मामले में युवा भी आगे हैं, पर वो प्रदर्शन नहीं करते हैं।
भक्ति सबके मन में है, चाहे वो किसी धर्म का हो, अपने इष्ट के प्रति, अपने देवता के प्रति, अपने भगवान के प्रति सबको श्रद्धा होती है, परंतु प्रदर्शन ना करना ये अलग बात है, पर भक्ति है। आज दोनों का बैलेंस है, मॉडर्न और जो आज का वर्तमान समय है, लोग मॉडर्न कल्चर में जा रहे हैं, परंतु एक दिन लौटकर वहीं आना है। भले वो चाहे जितने आगे बढ़ जाएं, पर जो हमारा वास्तविक हमारी संस्कृति है उसको ही स्वीकार करना पड़ेगा। पाश्चात्य सभ्यता में ज्यादा दिन नहीं जी पाएंगे, हमारी जो संस्कृति है उसी में जिएंगे, तभी जीने का वास्तविक आनंद आएगा। जहां हम सुख ढूंढते हैं वहां सुख है नहीं, जहां हम साधन ढूंढते हैं वहां साधन नहीं है। कहीं से भी घूम कर आओ, एक ना एक दिन आपको आध्यात्म में आना पड़ेगा, भगवान की शरण में आना पड़ेगा, धर्म को स्वीकार करके धर्म की शरण में आना पड़ेगा, तभी सच्चा सुख और शांति आपको प्राप्त होगी।
अब जब बात धर्म से जुड़ी गई है तो वर्तमान में जो अभी भारत में काफी चर्चा में एक पहलू है, तो उस पर मैं आपकी प्रतिक्रिया जानना चाहूंगी कि कई आध्यात्मिक गुरु हैं जो ये कहते हैं कि हमारा देश हिंदू राष्ट्र होना चाहिए, उस पर आपके क्या विचार हैं?
हिंदू नाम ही जिसका हिंदुस्तान है, हिंदुओं का स्थान, और मैं स्वयं हिंदू हूं तो मैं इस बात को स्वीकार करूंगी कि होना चाहिए। बाकी मेरा कहना यह है कि हिंदू राष्ट्र हो, परंतु हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई आपस में सब भाई भाई, जो हमारा नारा है वो रहे, सब हम लोग हिल मिल कर रहें। राष्ट्र भले हिंदुस्तान बने, परंतु किसी को किसी प्रकार से आघात ना पहुंचे, ये भी इस बात का ध्यान रखा जाए। और उसमें ये भी नहीं है कि अगर हिंदुस्तान बन गया तो केवल हिंदुओं का ही स्थान होगा। अन्य देशों में भी मैं जाती हूँ, पूरे विश्व में जाती हूँ, चारों धर्म के लोग रहते हैं, सब लोग प्रेम से रहते हैं, चाहे वो ईसाई कंट्री हो, चाहे वो सिख में अपनी मुस्लिम कंट्री हो, सब लोग प्रेम से रहते हैं, आपस में भाईचारा रहे और सब लोग एक साथ हिंदुस्तान में रहें, इसमें कोई बुराई नहीं है।
काफी अच्छा संदेश दिया, काफी अच्छे विचार हमने आपसे जाने। बस मैं आखिरी में ये जानना चाहूंगी कि आज इस हनुमान जी के जन्म उत्सव पर आप जो दर्शक आपको देख रहे हैं उन, उन्हें क्या संदेश देना चाहोगी आप?
मैं यही कहना चाहूंगी कि सभी लोग हनुमान जी जो हमारे प्रत्यक्ष देवता हैं कलयुग के, इनकी आराधना के साथ साथ उनके जीवन के जो संदेश हैं उन संदेशों को ग्रहण करें। उन हनुमान जी महाराज के द्वारा जो हमें उनके जीवन से हमें प्राप्त होता है उन सभी शिक्षाओं को जीवन में उतारें। बहुत सारी राष्ट्रभक्ति, समाज भक्ति, गुरु भक्ति, सेव स्वामी भक्ति, बहुत सारी भक्ति हनुमान जी के जीवन में है। और हनुमान जी सर्वगुण संपन्न है, आठ सिद्धियाँ हैं उनके पास, नवनिधियाँ हैं उनके पास, बहुत सारी उपाधियाँ हैं उनके पास, परंतु बस एक सबसे बड़ा संदेश हनुमान जी से यही लें कि चाहे जितने हम बड़े हो जाएँ, चाहे जितने हम पद पर प्रतिष्ठित हो जाएँ, चाहे जितने धनवान बन जाएँ, चाहे जितने बलवान बन जाएँ, पर अपने जीवन में कभी अहंकार ना आने दें, अभिमान ना आने दें। हनुमान जी के जीवन का सबसे बड़ा मंत्र यही है।
बहुत अच्छा संदेश दिया आपने। यकीनन जो भक्त, जो युवा पीढ़ी भी देख रही है, उसे आज के इस खास मुलाकात में काफी कुछ सीखने को मिलेगा, काफी कुछ प्रेरणादायक उन्होंने डॉक्टर प्रज्ञा जी से जाना। तो ये थी आज की हमारी खास पेशकश में खास मुलाकात डॉक्टर प्रज्ञा भारती जी से। आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। रोजाना ऐसी ही खबरें को देखने के लिए देखते रहिए BC news और हाँ, खास मुलाकात के लिए देखते रहिए ये हमारा स्पेशल कार्यक्रम। और आज के दिन श्री हनुमान जी जन्मोत्सव की आप सभी को बीसीएन के सभी दर्शकों को हार्दिक शुभकामनाएं। नमस्कार।
नमस्कार।
Audio Jungle.